नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग। मैं आपको Compound interest पढ़ा रहा था, चक्रवृद्धि ब्याज पढ़ा रहा था, सात क्लास में करवा चुका हूँ, आज आठवीं क्लास है। इसके बाद में एक क्लास और होगी। एक क्लास होने के बाद में आपका Compound interest कंप्लीट हो जाएगा। आज की क्लास में बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन हम करने वाले हैं, बट उस क्वेश्चन को करने से पहले आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होने चाहिए। क्वेश्चन शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ कॉन्सेप्ट बताऊंगा, वो कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से दिमाग में सेट करने हैं। आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाते हैं, कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से सीख जाते हो तो क्वेश्चन करने में कोई तकलीफ नहीं होगी। देखो कॉन्सेप्ट क्या है, ये चीज़ें आपको पता है। कोई धन पाँच से छः हो जाता है एक साल में, कोई धन है आपका मूलधन है पाँच से छः हो गया, आपका मूलधन पाँच था, मिश्रधन हो गया छः एक साल में, पाँच से छः हो गया, तो दो साल में कितना होगा? तो दो साल में समय दुगना हो रहा है, पहले एक से कितना हो रहा है, दो हो रहा है, तो दो साल का पूछे तो इसका स्क्वायर हो जाएगा, कितना हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर और छः का स्क्वायर हो जाएगा, पाँच का स्क्वायर पच्चीस और छः का स्क्वायर छत्तीस हो जाएगा। आपसे पूछे कोई धन पाँच से छः होता है एक साल में, तो वो तीन साल में कितना हो जाएगा? भाई पाँच से छः हो रहा है एक साल में, तीन साल में मतलब समय तीन गुना हो रहा है, तो पावर तीन लग जाएगी, तो पाँच का क्यूब हो जाएगा और ये छः का क्यूब हो जाएगा। पाँच का क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस और छः का क्यूब कितना होता है दो सौ सोलह। तो आपका धन पाँच से छः होता है एक साल में, तो तीन साल बाद में ये एक सौ पच्चीस से दो सौ सोलह हो जाएगा, ठीक है, क्यूब लग जाएगा। कोई धन तीन से चार होता है दो साल में, देखो तीन से चार हो रहा है, समय कितना लग रहा है दो साल, तो ये चार साल में कितना होगा? पहले से समय क्या हो रहा है, दुगना हो रहा है, तो समय दुगना होगा तो पावर कितनी लगाओगे आप, दो लगाओगे, तो आपका धन हो जाएगा तीन का स्क्वायर और चार का स्क्वायर, पावर दो लग जाएगी। अगर आपका धन तीन से चार दो साल में होता है तो ये छह साल में कितना हो जाएगा, तो समय कितना हो रहा है तीन गुना, तो पावर कितनी आ जाएगी, तीन आ जाएगी, तीन का क्यूब हो जाएगा और चार का क्यूब हो जाएगा। ये क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा काम में आने वाली ये चीज़ें, ये चीज़ें आप क्लियर कर लेते हो तो क्वेश्चन सोल्व करने में बिल्कुल भी आपको टाइम नहीं लगेगा, आराम से क्वेश्चन आप सोल्व करोगे और बिल्कुल आराम से मैं आपको बता रहा हूँ। देखो एक एग्जाम्पल और लिया है, कोई धन चार से पाँच हो रहा है तीन साल में, चार से पाँच होता है तीन साल में, तो छः साल में कितना होगा, समय देखो क्या हो रहा है दुगना, तो दुगना हो रहा है तो पावर कितनी आएगी, दो आएगी, तो चार का स्क्वायर और पाँच का स्क्वायर हो जाएगा। आपका धन चार से पाँच हो रहा है तीन साल में, तो नौ साल में कितना होगा, समय देखो तीन से कितना हो गया नौ, तीन गुना हुआ है तो आपका धन होगा पावर तीन आ जाएगी, चार का क्यूब और पाँच का क्यूब, चार का क्यूब करोगे तो कितना आ जाएगा चौंसठ, पाँच का क्यूब कितना हो जाएगा एक सौ पच्चीस। ठीक है, क्लियर हुआ। जैसे मैं दोबारा बता रहा हूँ आपको, अच्छे से समझना आपको, पाँच से छः हो रहा था धन आपका एक वर्ष में, तो दो साल में कितना होगा, घात दो लगा देंगे हम, पाँच का स्क्वायर छः का स्क्वायर हो जाएगा। ये तीन वर्ष में कितना हो जाएगा, तो पाँच का क्यूब और छः का क्यूब होगा। आपको ये समय देखना है कि ये दो गुना हो रहा है या तीन गुना हो रहा है। पहले में देखो क्या हो रहा था, ये दो गुना हो रहा था तो पावर दो करी, आगे ये तीन गुना हो रहा है तो पावर तीन करी। ऐसे ही यहाँ पे आप देखते हो आपका धन तीन से चार हो रहा है दो वर्ष में, तो चार वर्ष में कितना होगा, तो समय क्या हो रहा है दुगना, तो पावर दो आई।
आगे पूछ रहा है ये छह वर्ष में कितना होगा, तो कितना गुना हो रहा है, तीन गुना, तो पावर तीन लगाई। कोई धन है चार से पांच हो रहा है तीन वर्ष में, तो छह वर्ष में कितना होगा, तो देखो समय कितना हो रहा है आपका, दुगना हो रहा है, तीन से छह हो रहा है, दुगना हो रहा है, तो पावर कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। ऐसे ही चार से पांच आपका तीन साल में हो रहा था, तो नौ साल में कितना होगा, तीन का तीन गुना है, नौ कितना भाई, तीन का तीन गुना है, तो पावर तीन आएगी, चार का क्यूब और पांच का क्यूब, तो चार का क्यूब कितना होता है चौंसठ, और पांच का क्यूब कितना होगा एक सौ पच्चीस। ये बहुत ही बारीकी की चीजें हैं, आपको अच्छे से समझनी है, आराम से समझनी है, तसल्ली से समझनी है। आप रेगुलर रहो, समझाने की गारंटी मेरी है, हंड्रेड परसेंट आपके समझ में आएगा। कोई धन है एक सौ पच्चीस से दो सौ सोलह हो रहा है तीन साल में, तो एक साल में कितना होगा। अब उल्टा चलना है आपको, देखो तीन साल में आपको दे रखा है कि एक सौ पच्चीस से कितना हो गया दो सौ सोलह, तो एक वर्ष में कितना होगा। तो देखो आपका समय एक तिहाई कर रहा है, तीन से कितना कर रहा है एक, एक तिहाई कर रहा है, तो इसका क्यूब रूट निकालना है, क्यूब रूट निकालना है, घनमूल निकालना है, तो एक सौ पच्चीस का घनमूल निकाल दो, दो सौ सोलह का घनमूल निकाल दो, ऐसे घनमूल निकाल दोगे आप इसका। एक सौ पच्चीस का कितना आएगा पाँच, और दो सौ सोलह का कितना आएगा छः, तो एक साल में कितना हो जाएगा ये पाँच से छः होगा। उल्टा देखो तो तीन साल में कितना हो रहा है, देखो पाँच का क्यूब करोगे एक सौ पच्चीस और छः का दो सौ सोलह, बिल्कुल आराम से हो रहा है। ऐसे ही यहाँ पे देखते हो कोई धन है दो वर्ष में आपका छत्तीस से उनचास हो रहा है, तो एक साल में कितना हो जाएगा, समय आधा हो रहा है, तो इसका स्क्वायर रूट निकालेंगे, वर्गमूल निकालेंगे। देखो समय एक तिहाई करे तो आपको निकालना है क्यूब रूट, घनमूल, और समय आधा करे तो आपको निकालना है वर्गमूल। इसमें समय आधा कर रहा है, दो वर्ष से एक वर्ष कर रहा है, तो इसका मैं क्या निकालूंगा, वर्गमूल निकालूंगा। छत्तीस का वर्गमूल निकालो और उनचास का वर्गमूल निकालो, तो आपका धन कितना हो जाएगा, छह से कितना हो जाएगा सात। ऐसे ही यहाँ पे देखो पाँच सौ बारह से आपका धन हो रहा है सात सौ उनतीस, कितने साल में, तीन साल में, तो ये एक साल में कितना होगा, पाँच सौ बारह से सात सौ उनतीस हो रहा है तीन साल में, तो एक साल का पूछा है, तो समय क्या हो रहा है, एक तिहाई हो रहा है, तो इसका क्या निकालोगे आप, घनमूल निकालोगे, क्यूब रूट निकालोगे। तो पाँच सौ बारह का मैं क्यूब रूट निकालूंगा, इस तरीके से निकलेगा, और सात सौ उनतीस का मैं क्यूब रूट निकालूंगा, इस तरीके से निकलेगा। घनमूल निकालना है। पाँच सौ बारह का क्यूब रूट कितना होता है, पाँच सौ बारह किसका क्यूब होता है, आठ का, और सात सौ उनतीस किसका होता है, नौ का। तो एक साल में आपका धन कितना हो जाएगा, आठ से नौ। वापस आप तीन साल पे जाते हो तो क्यूब कर दूंगा पाँच सौ बारह, नौ का क्यूब करूंगा सात सौ उनतीस। ऐसे एक एग्जाम्पल और है, कोई धन है वो चौंसठ से इक्यासी होता है दो साल में, एक साल में कितना होगा, समय आधा कराए, आधा कराया तो मैं क्या निकालूंगा, इसका वर्गमूल निकालूंगा। समय एक तिहाई करे तो आपको क्या निकालना है, घनमूल निकालना है, क्यूब रूट निकालना है, और समय आधा करे तो आपको वर्गमूल निकालना है, स्क्वायर रूट निकालना है। चौंसठ का स्क्वायर रूट वर्गमूल कितना होता है आठ, और इक्यासी का कितना होता है नौ। तो एक साल में आपका धन क्या कितना होगा, आठ से नौ होगा, ठीक है, आठ से नौ होगा एक साल में आपका। समझ में आया? एक दो एग्जाम्पल और देना हूं, उससे और क्लियर होगा। पच्चीस से छत्तीस धन होता है दस साल में, आपका धन है पच्चीस से छत्तीस होता है दस साल में, तो पाँच साल में कितना होगा? समय क्या हो रहा है देखो, आधा हो रहा है, आधा हो रहा है समय, तो क्या निकालोगे इसका वर्गमूल, पच्चीस का वर्गमूल और छत्तीस का वर्गमूल निकालो तो पाँच साल में आपका धन हो जाएगा पच्चीस का वर्गमूल पाँच और छत्तीस का छः। पाँच साल में कितना हो जाएगा, पाँच से छः। जैसे आपका धन सोलह से कितना हो रहा है, पच्चीस हो रहा है, कितने साल में, चार साल में, चार साल में हो रहा है सोलह से पच्चीस, तो दो साल में कितना होगा, तो आधा हो रहा है समय, समय आधा होगा तो क्या निकालूंगा मैं इसका वर्गमूल, सोलह का वर्गमूल निकाल लो, पच्चीस का वर्गमूल निकाल दो, तो समय कितना हो जाएगा, चार से पाँच हो जाएगा। कितने साल में, दो साल में। धीरे धीरे ये चीज़ें समझ में आ रही है, आराम से समझ में आएगी। आगे चलो देखो क्या है, ये एग्जाम्पल देखो, कोई धन है एक हज़ार से तेरह सौ इकतीस हो जाता है, कितने सालों में, नौ सालों में, तो ये तीन सालों में कितना होगा। मैंने क्या करा, समय को एक तिहाई करा है, एक तिहाई करा है तो मैं इसका क्या निकालूंगा, क्यूब रूट निकालूंगा। एक हज़ार का क्यूब रूट निकाल दो, घनमूल निकाल दो, और तेरह सौ इकतीस का आप घनमूल निकाल दो, ठीक है, चम्मच में तीन आएगा घनमूल निकालोगे तो। एक हज़ार का क्यूब रूट घनमूल होता है दस और तेरह सौ इकतीस का कितना होता है ग्यारह। तो आपका धन तीन साल में कितना होगा, कितना होगा देखो दस से ग्यारह। तो नौ साल का आप देखते हो, उसका उल्टा देखते हो कि नौ साल में कितना हो जाएगा, समय पहले से तीन गुना, तो घात में तीन लगा के चेक करता हूँ तो ये दस की घात तीन करूंगा तो एक हज़ार आएगा, ग्यारह की घात तीन करूंगा तो तेरह सौ इकतीस आएगा। कैसे भी आप कर सकते हो। जैसे आपका धन है आठ हज़ार से कितना हो जाता है नौ हज़ार दो सौ इकसठ, कितने सालों में, बारह सालों में। तो चार सालों में ही कितना होगा, आप बोलोगे सर समय क्या कराए, एक तिहाई कराए, तो मैं इसका क्यूब रूट निकालूंगा तो आठ हज़ार का क्यूब रूट निकाल लो आप, इसका क्यूब रूट निकालूंगा, घनमूल निकाल दूंगा और नौ हज़ार दो सौ इकसठ का मैं क्यूब रूट निकालूंगा। आराम से समझे जाओ। देखो तो ये बीस से कितना हो जाएगा इक्कीस, चार साल में कितना हो जाएगा, आठ हज़ार का मैं क्यूब रूट निकालता हूँ तो कितना आता है बीस, नौ हज़ार दो सौ इकसठ का मैं क्यूब रूट निकालता हूँ तो कितना आता है इक्कीस। तो चार साल में आपका धन कितना हो जाएगा, बीस से इक्कीस हो जाएगा। और एग्जाम्पल देखो, मेरे को आपका कॉन्सेप्ट क्लियर कराना है, बिल्कुल भी कसर नहीं छोड़ूंगा, आपको हर चीज़ समझ में आएगी। आपका धन है सौ से एक सौ इक्कीस होता है, कितने सालों में, बीस सालों में। अब आपको बताना है, इतनी प्रैक्टिस मैंने आपको करवा दी कि ये दस सालों में कितना होगा। आप बोलोगे सब बीस सालों में हो रहा था सौ से एक सौ इक्कीस, दस सालों में मतलब समय आधा हो रहा है, तो मैं क्या निकालूंगा, इसका वर्गमूल निकालूंगा। सौ का वर्गमूल निकाल दूंगा और एक सौ इक्कीस का वर्गमूल निकाल दूंगा, तो आपका धन हो जाएगा, सौ का वर्गमूल निकालूंगा तो दस और एक सौ इक्कीस का वर्गमूल निकालूंगा तो ग्यारह, तो आपका धन है दस से ग्यारह हो जाएगा दस साल में। ऐसे ही यहाँ पे देखो नौ से सोलह हो रहा है, कितने सालों में, पचास साल में नौ से सोलह हो रहा है, तो पच्चीस साल में कितना होगा। फिर बोलोगे सब समय क्या हो रहा है, आधा हो रहा है, तो मैं इसका वर्गमूल निकालूंगा, नौ का वर्गमूल निकालूंगा तो कितना आ जाएगा तीन, और सोलह का वर्गमूल कितना आएगा चार, तो पच्चीस साल में आपका धन कितना होगा तीन से चार, डायरेक्ट निकाल सकते हो। ऐसे ही यहाँ पे देखो आपका धन एक हज़ार से तेरह सौ इकतीस हो रहा है, कितने सालों में, तीस सालों में, तो दस साल में कितना होगा, तो समय क्या हो रहा है, एक तिहाई हो रहा है, तो आप क्या निकालोगे, इसका घनमूल निकालोगे, तो एक हज़ार का घनमूल आप निकालोगे, ऐसे ही निकालोगे, ठीक है, और तेरह सौ इकतीस का घनमूल इस तरीके से निकालोगे। एक हज़ार का घनमूल कितना होता है दस, तेरह सौ इकतीस का कितना होता है ग्यारह, तो आपका दस साल में धन होगा दस से ग्यारह। आराम से समझ में आई ये चीज़ें, हंड्रेड परसेंट समझ में आई होगी। अब क्वेश्चन सोल्व करने में आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूँ कोई भी धन आपका कैसे बढ़ता है या कम होता है। आराम से समझना, जो कॉन्सेप्ट आपको बताया उससे रिलेटेड ही है। देखो जैसे आपका धन बढ़ता है कि दो साल में इतना हो गया, चार साल में इतना हो गया, छह साल में इतना हो गया, इस तरीके से लैंग्वेज में आपको क्वेश्चन में मिलेगा। आपको दे रखा है कि आपका धन दो से चार वर्ष में पाँच से छः हो रहा है। दो से चार वर्ष में कितना हो रहा है, पाँच से छः हो रहा है। कितने साल का अंतर है, दो और चार में दो साल का अंतर है। दो साल में ये पाँच से छः होगा, तो आगे के भी दो साल में जो ये चार से छः हो रहा है ना, यहाँ पे भी तो दो साल का अंतर है, तो यहाँ पे भी ये है ना पाँच से छः होगा। ये ध्यान रखना, इस कॉन्सेप्ट को समझना, क्योंकि यहाँ पे भी इन दोनों के बीच में दो साल का अंतर है। ये दो से चार वर्ष में पाँच से छः हो रहा है, तो ये आगे भी पाँच से छः होगा, क्योंकि यहाँ पे क्या है, दो साल का अंतर है। यहाँ पे भी आप देखते हो दो साल का अंतर है, तो धन यहाँ पे भी क्या होगा, पाँच से छः होगा। यहाँ पे भी पाँच से छः होने वाला है। समान अंतर है, समान अंतर में ये पाँच से छः का हो रहा था, तो आगे भी ये समान अंतर है, पाँच से छः होगा, और इधर भी समान अंतर है, दो वर्ष का अंतर है, इधर भी ये पाँच से छः होगा। ये चीज़ें क्वेश्चन में बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, घबराना नहीं है आपको। जैसे आपका मूलधन है, पी से तीन वर्षों में कुछ होता है, फिर तीन से छः वर्षों में कुछ होता है, फिर छः से नौ वर्षों में दस से ग्यारह होता है। छः से नौ वर्षों में कितना होता है, दस से ग्यारह होता है। तीन वर्ष का अंतर है, तीन वर्ष में ये दस से ग्यारह हो रहा है, जहां तीन वर्ष का अंतर होगा वो दस से ग्यारह होगा। तो यहाँ पे भी तो तीन वर्ष का अंतर है, तो यहाँ पे भी कितना होगा, दस से ही ग्यारह होगा। ठीक है साहब, यहाँ पे भी तीन वर्ष का अंतर है, देखो यहाँ पे भी तीन वर्ष का अंतर है, यहाँ पे भी तीन वर्ष का अंतर है, और ये भी तीन वर्ष का अंतर था, तो यहाँ दस से ग्यारह हो रहा था तीन वर्ष के अंतर में, तो यहाँ पे भी कितना होगा, दस से ग्यारह, और यहाँ पे भी कितना होगा, दस से ग्यारह होगा। ठीक है, क्योंकि अंतर इसमें समय का अंतर क्या है, बराबर है। इधर देखो आप आराम से समझना इसको, दो वर्ष में कुछ धन होता है, फिर छह वर्ष में कुछ होता है, छह वर्ष से दस वर्ष में आपका धन होता है चार से नौ। इधर ध्यान दो, छह वर्ष से दस वर्ष में कितना होता है, चार से नौ, चार वर्ष का गैप है। जहां चार वर्ष का गैप होगा वहां आपका धन होगा चार से नौ। यहाँ चार वर्ष का गैप है, यहाँ पे भी धन क्या होगा आपका, चार से नौ होगा, क्योंकि चार वर्ष में ये कितना हो रहा है, चार से नौ हो रहा है। अब यहाँ पे गैप कितने का है, दो साल का ही है। अभी मैंने एग्जाम्पल से सिखाया आपको कि चार से नौ हो रहा है, कितने साल में, चार साल में, तो ये दो साल में कितना होगा। आप बोलोगे सर समय क्या हो रहा है, आधा हो रहा है, आधा हो रहा है, तो मैं क्या निकालूंगा, इसका वर्गमूल निकालूंगा। चार से कितना हो जाएगा ये, चार का वर्गमूल निकालूंगा और नौ का वर्गमूल निकालूंगा, तो चार का वर्गमूल दो और नौ का कितना आ जाएगा, तीन। तो आपका दो साल में ये धन है ना दो से तीन होगा, तो यहाँ पे ये बढ़ेगा दो से तीन की रेट से।
दो से तीन बढ़ेगा, और यहाँ से चार से नौ बढ़ेगा, और यहाँ पे भी चार से नौ बढ़ेगा। यहाँ पे चार से नौ बढ़ रहा था, समय का गैप चार वर्ष था। यहाँ पे समय का गैप चार वर्ष है तो यहाँ पे भी चार से नौ बढ़ेगा। अब समय का गैप यहाँ पे दो वर्ष ही है। यहाँ पे आपने निकाल लिया कि चार वर्ष में चार से नौ होता है तो दो वर्ष में कितना होगा, समय आधा करोगे आप, समय आधा करोगे तो इसका वर्गमूल निकालना पड़ेगा। चार का वर्गमूल कितना, दो, और नौ का वर्गमूल कितना, तीन। तो दो वर्ष में बढ़ेगा आपका दो से तीन। अब क्वेश्चन करने में आपको बिल्कुल भी तकलीफ नहीं होगी। देखो कितने मजेदार कॉन्सेप्ट से आप क्वेश्चन सोल्व करते हो। आज की क्लास का पहला क्वेश्चन देखो, कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से पहले वर्ष के अंत में छह सौ पचास रुपये, दूसरे वर्ष के अंत में छह सौ छिहत्तर रुपये हो जाती है। वह धनराशि आपको बतानी है। देखो पी है आपका मूलधन पहले वर्ष के अंत में और दूसरे वर्ष के अंत में, दो डेटा आपको दे रखे। पहले वर्ष के अंत में कितनी हो जाती है, छह सौ पचास, आराम से वैल्यू को रखो। और दूसरे वर्ष के अंत में कितनी हो जाती है, छह सौ छिहत्तर। ठीक है साहब, यहाँ पे एक वर्ष का अंतर है। अब इसका मैं अनुपात निकालूंगा, देखो कैसे निकालूंगा। तेरह के पहाड़े से काटता हूँ, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह पंजे पैंसठ, तेरह दूना छब्बीस, तेरह का भाग दे दिया। फिर कट रहा है दो के पहाड़े से काटो, ये पच्चीस बार और ये कितनी बार, दो का भाग दूंगा तो बावन में छब्बीस बार। एक साल का गैप है, तो आपके एक साल के गैप पे आपका धन ना पच्चीस से छब्बीस बढ़ेगा। यहाँ पे आपका धन एक से दो वर्ष में पच्चीस से छब्बीस के रेट में बढ़ रहा है, तो शुरू में भी एक वर्ष का अंतर ही तो है, तो आपका धन यहाँ पे भी कितना बढ़ेगा, पच्चीस से छब्बीस बढ़ेगा। क्यों बढ़ेगा, क्योंकि यहाँ पे भी एक वर्ष का अंतर है। आराम से समझना, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है, ध्यान रखना। एक वर्ष का गैप था, आपने जो मान दे रखा था उन दोनों को पकड़ा, ठीक है, उनका अनुपात बना लिया कि पच्चीस से छब्बीस होगा एक साल में। तो शुरू में भी तो गैप आपको एक साल का दे रखा है, तो यहाँ पे भी क्या होगा, पच्चीस से छब्बीस होगा। ठीक है, शुरू में मैं क्यों जा रहा हूँ, आपको मूलधन निकालना है तो इधर आपको आना पड़ेगा इस तरफ। अब देखो मूलधन है पच्चीस और एक साल बाद में मिश्रधन आपका छब्बीस, इसका मतलब ये है आपका मूलधन कितना है पच्चीस है, एक साल के बाद में आपका मिश्रधन कितना हो जाता है छब्बीस। क्वेश्चन में कह रहा है कि एक साल बाद में तो कितना हो रहा है, छह सौ पचास हो रहा है। आराम से समझ में आएगा, पाँच से छह क्वेश्चन लाया हूँ, हर चीज क्लियर कराऊंगा आपकी। एक साल के बाद में आपका मिश्रधन कितना है छब्बीस, जबकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितना है छह सौ पचास, तो छब्बीस इकाई का मान कितना है छह सौ पचास है। यहाँ से एक इकाई का मान निकाल लो, गुणा की राशि हमेशा भाग में जाती है, छह सौ पचास के भाग में चला जाएगा छब्बीस। तेरह के पहाड़े से काट दो, तेरह पंजे पैंसठ, जीरो पीछे पड़ा है, तेरह दूना छब्बीस, पचास में मैं दो का भाग दूंगा तो कितनी बार जाएगा पच्चीस बार। एक इकाई का मान कितना आ गया पच्चीस रुपये। मूलधन कितना है आपका पच्चीस इकाई है, पी पच्चीस है ना, तो मैं पच्चीस को पच्चीस से गुणा करा दूंगा तो आपका आंसर आ जाएगा पच्चीस गुणा पच्चीस। तो क्या आंसर आएगा आपका छह सौ पच्चीस रुपये। ये आपका आंसर है। कौन सा ऑप्शन है, सी ऑप्शन। इस तरीके से आपको सोल्व करना है। ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया कोई बात नहीं, ऐसे छह सात क्वेश्चन लेके आया हूँ, कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में सेट करके जाऊंगा मैं। ऐसे क्वेश्चन आप कभी भी नहीं छोड़ोगे, कभी भी गलत नहीं करके आओगे।
कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से दो वर्षों के बाद पैंतालीस सौ रुपये और चार वर्षों के बाद छः हज़ार सात सौ पचास रुपये हो जाती है, वह धनराशि आपको बतानी है। पी थी आपके पास धनराशि दो वर्षों के बाद, ये वैल्यू दे रखी है दो वर्ष के बाद की, और एक आपको दे रखी है चार वर्ष के बाद की, ठीक है साहब। दो वर्ष के बाद में कितनी हो जाती है, पैंतालीस सौ, ठीक है साहब, और चार वर्ष के बाद में कितनी हो जाती है, छः हज़ार सात सौ पचास रुपये। इसको सोल्व कर लो, अनुपात बनाओ, जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे बचा देखो चार सौ पचास, इधर बचा छः सौ पिचहत्तर। मैं इसको सोल्व करता हूँ, पंद्रह के पहाड़े से काट दो, पंद्रह ती पैंतालीस, पंद्रह चौके साठ, चार बार गया सात बज गए, पंद्रह पाँच पिचहत्तर। फिर पंद्रह के पहाड़े से दोबारा काट दो, पंद्रह दूना तीस, पंद्रह ती पैंतालीस। गैप कितने साल का है यहाँ पे, दो साल का है, तो दो साल के गैप में आपका धन है ना दो से कितना होगा, तीन होगा, दो साल के गैप में, ठीक है। आपका धन कितना होगा, दो से तीन होगा। यहाँ पे भी तो देखो दो साल का गैप है, तो आपका यहाँ पे भी धन कितना होगा, दो से तीन होगा। जहाँ पे भी दो साल का गैप होगा वहाँ पे आपका धन ऑटोमेटिक दो से तीन होगा। यहाँ पे भी दो साल का गैप है तो आपका धन कितना होगा, दो से तीन। मूलधन पूछा है, दो इकाई का मान आपको निकालना है। दो साल के बाद में आपका मिश्रधन कितना हो जाता है, तीन इकाई, जबकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दो साल के बाद में कितना हो जाता है, पैंतालीस सौ। आराम से समझ में आने लगा होगा। तीन इकाई का मान आपको दे रखा है कितना, पैंतालीस सौ, ठीक है साहब। तीन इकाई के बराबर पैंतालीस सौ क्यों रखा पता है, कि दो साल के बाद में आपका मिश्रधन कितना हो गया, तीन इकाई, जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि दो साल के बाद में तो पैंतालीस सौ होता है, इसलिए मैं बराबर रख रहा हूँ। एक इकाई का मान निकाल लूंगा मैं, पैंतालीस सौ में मैं तीन का भाग दे दूंगा, कितनी बार जाएगा, तीन एकम तीन, तीन पंजे पंद्रह, पंद्रह सौ बार। आपसे पूछा क्या है, मूलधन पूछा है, मूलधन कितना है देखो दो इकाई, ठीक है, एक इकाई का मान पंद्रह सौ है, पंद्रह सौ को मैं दो से गुणा करा दूंगा, आपका आंसर आ जाएगा। क्या आंसर होगा, तीन हजार। बहुत बेहतरीन तरीका है, इससे अच्छा तरीका कोई हो ही नहीं सकता। कोई सा क्वेश्चन आप छोड़ के नहीं आओगे। आपका आंसर आ गया तीन हजार आंसर है। अगले क्वेश्चन पे चलो। कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज की किसी वार्षिक दर से दो वर्ष में छह हजार पचास रुपये तथा तीन वर्ष में छह हजार छह सौ पचपन रुपये हो जाती है। आपको धनराशि बतानी है। देखो अच्छे से समझना, दो वर्ष के बाद में, ठीक है साहब, और एक आपको दे रखा है तीन वर्ष के बाद में, आराम से समझना है। दो वर्ष के बाद में कितनी हो रही है, छह हजार पचास, और तीन वर्ष के बाद में कितनी हो रही है, छह हजार छह सौ पचपन रुपये, ठीक है। इसको सोल्व कर लो, या तो पाँच के पहाड़े से काट दो, पाँच के पहाड़े से काटो, पाँच एकम पाँच, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच, इसमें पाँच का भाग दो, पाँच एकम पाँच, पाँच ती पंद्रह, पाँच ती पंद्रह, पाँच एकम पाँच। देखो ये आया बारह सौ दस, ये आ गया तेरह सौ इकतीस। या तो ग्यारह के पहाड़े से आप डिवाइड कर दो, या आप देख सकते हो कि मैं एक सौ इक्कीस से काटूंगा तो ये एक सौ इक्कीस से एक सौ इक्कीस कट जाएगा, जीरो इसके पास पड़ा है। एक सौ इक्कीस का मैं भाग देता हूँ तेरह सौ इकतीस में, पूरा पूरा जाता है ग्यारह बार।
तो आपका धन है ना दस से ग्यारह होगा। कितने साल के गैप में? यहाँ पे देखो दो और तीन साल में कितने का गैप है, एक साल का गैप है। आपको मूलधन निकालना है, इस जगह जाना है आपको, और यहाँ पे गैप कितना है, दो साल का गैप है। अच्छे से समझना, देखो क्वेश्चन कह रहा है ना दो वर्ष बाद छह हजार पचास रुपये हो जाता है, तो शुरू से यहाँ तक दो वर्ष तक दो वर्ष का गैप है। अब आपका धन यहाँ पे दस से ग्यारह नहीं हो सकता, ये तो एक साल के गैप में होता है। तो आप पता करो कि ये दो साल के गैप में कितना होगा। मैंने बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट आपको दिमाग में सेट करा है। कोई धन दस से ग्यारह हो रहा है एक साल में, तो दो साल में कितना हो गया, समय दो गुना हो रहा है, तो पावर कितनी हो जाएगी, दो हो जाएगी। दस पे भी पावर आ जाएगी और ग्यारह पे भी पावर आ जाएगी। दस का स्क्वायर करूंगा तो कितना आएगा सौ, और ग्यारह के करूंगा तो कितना आ जाएगा एक सौ इक्कीस। तो आपका धन है सौ से एक सौ इक्कीस होगा कितने साल में, दो साल में। तो ये कितना हो जाएगा, सौ से एक सौ इक्कीस हो जाएगा। दो साल बाद में आपका मिश्रधन कितना हो जाएगा, एक सौ इक्कीस इकाई। जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि दो साल बाद में आपका मिश्रधन छह हजार पचास रुपये हो जाता है, तो एक सौ इक्कीस इकाई का मान कितना होगा, छह हजार पचास होगा। अच्छे से समझना है देखो कॉन्सेप्ट को। तो एक सौ इक्कीस इकाई का मान आपके पास आ जाएगा छह हजार पचास रुपये। एक सौ इक्कीस आपको पता है ग्यारह का स्क्वायर होता है। मैं ग्यारह के पाड़े से इसको काट सकता हूँ, ग्यारह का भाग इसमें दूंगा, या एक इकाई का मान ऐसे निकाल लो आप, गुणा की राशि है भाग में जाएगी छः हज़ार पचास बटे एक सौ इक्कीस। ग्यारह के पाड़े से काटो, एक सौ इक्कीस में मैं ग्यारह का भाग दूंगा तो ग्यारह बढ़ जाएगा, इसमें ग्यारह का भाग देता हूँ, ग्यारह पाँच पचपन, पाँच बच गया, वापस पचपन हो जाएगा, ग्यारह पाँच पचपन। फिर ग्यारह का भाग मैं पचपन में देता हूँ, पाँच बार जीरो पीछे पड़ा है, एक इकाई का मान कितना आ जाएगा पचास। आपसे पूछा क्या है मूलधन, मूलधन कितना है देखो सौ इकाई है, पी है आपके पास सौ इकाई, तो मैं सौ को किससे गुणा करा दूंगा, पचास से, आपका आंसर आ जाएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कई बार ये एग्जाम में आ चुका है। प्रीवियस ईयर आप उठा के देखना, जिस एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हो, जितने भी मैं क्वेश्चन करा रहा हूँ सभी आए हुए हैं, आपको दिख जाएंगे यूं एज इट इज मिलेंगे। डी ऑप्शन आपका आंसर होगा पाँच हज़ार। कोई धन दो साल में चक्रवृद्धि ब्याज की दर से बहत्तर सौ रुपये हो जाता है तथा छः साल में सोलह हज़ार दो सौ रुपये हो जाता है। मूलधन आपको बताना है। देखो पी है ये दो वर्ष में कितना हो जाता है बहत्तर सौ रुपये, ठीक है साहब। फिर आगे कह रहा है छः साल बाद, छः वर्ष बाद ये कितना होता है सोलह हज़ार दो सौ रुपये। यहाँ पे गैप देखो चार वर्ष का है और यहाँ पे कितना है दो वर्ष का ही गैप है। ये चार वर्ष का अनुपात आएगा, चार वर्ष में आपका धन इतने से इतना होगा तो दो वर्ष में कितना होगा वो आप आराम से निकाल सकते हो। पहले इसको सोल्व कर लो, मैं इसको सोल्व करता हूँ, दो जीरो से दो जीरो कट गया, यहाँ पे बचेगा बहत्तर और यहाँ पे बचेगा एक सौ बासठ। अठारह के पहाड़े से सोल्व कर सकते हो, इसमें चार का भी भाग दे सकते हो, अठारह के पहाड़े से कट जाएगा। देखो अठारह चौके बहत्तर चार बार और अठारह नाम एक सौ बासठ नौ बार। ये चार साल में हुआ आपका धन, चार साल में आपका धन चार से कितना हो रहा है नौ हो रहा है।
ठीक है, चार साल में। आपको तो दो साल को पकड़ना है क्योंकि मूलधन तभी निकलेगा। तो ये दो साल में कितना होगा? आप बोलोगे सर क्लास स्टार्ट हुई थी तभी आपने ये कॉन्सेप्ट समझाया था, समय क्या हो रहा है, आधा हो रहा है। तो मैं इसका क्या निकालूंगा, वर्गमूल निकालूंगा। चार का वर्गमूल कितना होगा, दो, और नौ का वर्गमूल कितना होगा, तीन। तो दो साल में आपका धन कितना होगा, दो से तीन होगा। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा कि आपका धन दो से तीन होगा। तो मूलधन है तो तीन हो जाएगा दो साल बाद में। क्वेश्चन कह रहा है कि दो साल बाद में तो कितना होता है, बहत्तर सौ होता है। तो आप निकाल लो, तीन इकाई का मान आपको दे रखा है कितना, बहत्तर सौ। ठीक है, बहत्तर सौ में तीन का भाग दे दो, एक इकाई का मान आ जाएगा। यहीं से दे दो तीन का भाग, तीन दूनी छः, बच गया एक, तीन चौक बारह, चौबीस सौ बार जाएगा तीन का भाग। ठीक है साहब, मूलधन निकालना, मूलधन कितना है, दो इकाई है। कितने आराम से निकाल रहे हो आप, हर चीज़ क्लियर है, धीरे धीरे चीज़ें सीखी जाती है। आप ऐसे एक दिन में सब कुछ नहीं सीख सकते। सिखा मैं दूंगा, रेगुलर आपको रहना पड़ेगा, रेगुलर आपको क्वेश्चन सोल्व करने पड़ेंगे। एक इकाई का मान चौबीस सौ आया, दो इकाई का कितना आ जाएगा, चौबीस सौ गुणा दो, चौबीस दूना अड़तालीस होता है, डबल जीरो पीछे पड़ा है, आपका आंसर होगा चार हजार आठ सौ। देखो आसान है ना बिल्कुल। कोई धन तीन साल में चक्रवृद्धि ब्याज की दर से चार हजार आठ सौ रुपये हो जाता है, छह साल में सात हजार दो सौ रुपये हो जाता है। मूलधन आपको बताना है। देखो पी है आपका, इधर ध्यान देना, पी है आपका, तीन साल में कितना होता है, तीन वर्ष में, तीन वर्ष में होता है चार हजार आठ सौ रुपये। ठीक है साहब, और छह वर्ष में कितना हो रहा है, छह वर्ष में हो रहा है सात हजार दो सौ। ठीक है, यहाँ पे कितने का गैप है, तीन वर्ष का, तीन से छह में तीन वर्ष का गैप है, इधर भी तीन वर्ष का गैप है। जो भी अनुपात बनेगा एज it is रहेगा। दो जीरो से दो जीरो कट गया, यहाँ पे अड़तालीस बचा और यहाँ पे बचा बहत्तर। चौबीस के पाड़े से काटूंगा, चौबीस दूना अड़तालीस, चौबीस तिया बहत्तर। आपका धन दो से तीन होगा तीन वर्ष में। तो यहाँ पे भी तीन साल का गैप है, यहाँ पे भी कितना होगा, दो से तीन होगा। ठीक है साहब, दो से तीन होगा, तीन साल बाद में तीन हो जाएगा। जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि तीन साल बाद में तो कितना हो रहा है, अड़तालीस सौ। तो तीन इकाई का मान कितना है आपके पास, अड़तालीस सौ। एक इकाई का मान निकालो, अड़तालीस में आप तीन का भाग दे दो, दो जीरो पीछे पड़े हैं, एज it is चिपक जाएंगे। अड़तालीस में तीन का भाग दूंगा तो सोलह बढ़ जाएगा, दो जीरो पीछे पड़े हैं। एक इकाई का मान कितना आ गया, सोलह सौ। मूलधन आपको निकालना है, कितनी इकाई है मूलधन, दो इकाई। सोलह सौ दो से गुणा हो जाएगा, क्या आंसर आ जाएगा, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस सौ आपका आंसर होगा। ठीक है, क्या आपका आंसर है, तीन हजार दो सौ आपका आंसर होगा। अगले क्वेश्चन पे चलो। कोई धन चक्रवृद्धि ब्याज की एक निश्चित दर पर तीन वर्ष में पैंतालीस सौ रुपये तथा छह वर्ष में तेरह हजार पाँच सौ रुपये हो जाता है, तो वो धन आपको बताना है। बिल्कुल आसान है, देखो सेम क्वेश्चन आ गया। ये तीन वर्ष में हो रहा है आपके पास पैंतालीस सौ रुपये, ठीक है सर, पैंतालीस सौ रुपये हो रहा है तीन वर्ष में, और छह वर्ष में हो रहा है कितना, तेरह हजार पाँच सौ रुपये। कितने साल का गैप है? तीन साल का। इधर भी तीन साल का गैप है। जो भी अनुपात आएगा वो एज इट इज रहने वाला है। दो जीरो से दो जीरो चला जाएगा, यहाँ पे पैंतालीस बचेगा और यहाँ पे कितना? एक सौ पैंतीस। पैंतालीस का भाग एक सौ पैंतीस में पूरा पूरा जाएगा तीन बार। आपका धन होगा एक से तीन, तीन साल में। इधर भी तीन साल है तो इधर भी आपका धन कितना हो जाएगा? एक से तीन हो जाएगा। तीन वर्ष बाद में कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा। जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि तीन वर्ष बाद में कितना होता है? वो पैंतालीस सौ होता है। तो तीन का मान पैंतालीस सौ है, एक का मान निकाल सकते हो भाई। तीन इकाई का मान आपके पास कितना आ गया? पैंतालीस सौ आ गया। एक इकाई का मान निकालो, पैंतालीस में मैं तीन का भाग देता हूं तो पंद्रह बार जाता है, डबल जीरो पीछे पड़ा है। मूलधन पी आपसे पूछा, पी कितना है? एक इकाई ही है, तो पंद्रह सौ एक से गुणा होगा तो क्या आंसर आ जाएगा आपका? पंद्रह सौ ही आ जाएगा। देखो कितना आसान है, तरीके आप सीखते हो, टाइम लगता है उनको, रिवीजन आप रेगुलर करो, उनको अच्छे से दिमाग में सेट करो, कॉन्सेप्ट हिलेगा नहीं, फिर तरीके दिमाग से निकलेंगे ही नहीं और आसानी से आप क्वेश्चन सोल्व करोगे, तभी तो भीड़ से आगे निकलोगे आप। अब कितनी ट्रिक रटोगे हर क्वेश्चन के लिए? नहीं रट सकते, मैं भी नहीं रट सकता, आप भी नहीं रट सकते, तरीके आपको सीखना पड़ेगा। ठीक है, आगे चलो। कोई धन दो साल में चक्रवृद्धि ब्याज की दर से तीन हजार हो जाता है तथा चार साल में पैंतालीस सौ रुपये हो जाता है, तो आठ साल में कितना हो जाएगा? इस बार आपसे मूलधन नहीं पूछा है, ध्यान रखना, आपसे पूछा आठ साल में कितना हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है देखो, और बहुत ही आसान क्वेश्चन है। दो वर्ष में आपके पास हो जाता है कितना? तीन हजार, ठीक है साहब। और चार वर्ष में कितना हो जाएगा? चार वर्ष में हो जाता है साहब पैंतालीस सौ रुपये। अब आपको पूछ रहा है कि वो आठ वर्ष बाद में कितना होगा, ये पूछ रहा है। ठीक है, यहाँ पे जो गैप आएगा वो कितने साल का है? दो साल का है। और ये चार से आठ वर्ष, यहाँ पे कितने गैप है? चार साल का है। जो भी अनुपात आएगा वो दो साल के अकॉर्डिंग आएगा। आपको निकालना कितने साल के अकॉर्डिंग है? चार साल के अकॉर्डिंग। समय दुगना करेगा तो घात क्या कर देंगे हम, जो भी अनुपात आएगा उसकी दो घात लगा देंगे, तो उस रेट से वो आगे बढ़ेगा। देखो कैसे, मैं यहाँ से दो जीरो से दो जीरो उठा देता हूँ, यहाँ से तीस बचेगा और यहाँ से पैंतालीस बचेगा। पंद्रह के पहाड़े से मैं काट देता हूँ दो से, ये कितना हो जाएगा? तीन। कितने साल में? दो साल में। आपको तो चार साल का देखना है कि चार साल में किस दर से वो बढ़ेगा। दो साल में इतना बढ़ता है तो चार साल में कितना बढ़ेगा। मैंने जो कॉन्सेप्ट बताया आपको क्वेश्चन सोल्व करने से पहले, ऐसे ही थोड़ी बताया है। समय दुगना हो रहा है तो इस पर घात लग जाएगी, घात दो आएगी, दो की घात दो कितनी होगी? चार। तीन की घात दो कितनी होगी? नौ। तो चार साल में आपका धन कितना होगा? चार से नौ होगा। तो आपका धन जो होगा चार से आठ वर्ष में कितना होगा? चार से नौ होगा। नौ का मान आपको निकालना है क्योंकि आठ वर्ष बाद में कितना हो जाएगा। चार वर्ष में आपका कितना हो रहा है? चार, जबकि क्वेश्चन कह रहा है कि चार वर्ष में पैंतालीस सौ रुपये होता है। देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन है। चार वर्ष में कितना हो रहा है? पैंतालीस सौ। तो चार इकाई का मान आपको दे रखा है कितना? पैंतालीस सौ रुपये।
ठीक है साहब, यहाँ से एक इकाई का मान निकाल लो और फिर उसको नौ से गुणा करा दो, आपका आंसर आ जाएगा। मैं चार का भाग दूंगा, चार एकम चार, चार एकम चार, यहाँ पे एक बचा दस हो गए, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, ग्यारह सौ पच्चीस आया। आपको निकालना नौ इकाई, आठ साल बाद में कितना हो रहा है, नौ इकाई हो रहा है, तो ग्यारह सौ पच्चीस को मैं नौ से गुणा करा दूंगा, ग्यारह सौ पच्चीस गुणा नौ, आपका आंसर आ जाएगा। देखो नौ पंजे पैंतालीस, हासिल के चार, नौ दूनी अठारह और चार कितना बाईस, हासिल के दो, नौ एकम नौ, नौ और दो कितना ग्यारह, हासिल का एक, नौ एकम नौ, एक कितना हो जाएगा दस, दस हजार एक सौ पच्चीस हो जाएगा आपका धन आठ वर्ष बाद में। इस तरीके से आपको सोल्व करना है। देखो कितने मजेदार कॉन्सेप्ट है। मूलधन पे आप आते तो मूलधन आप आराम से निकाल लेते, आपका धन दो से तीन हो रहा है दो वर्ष में, तो यहाँ पे भी कितना होगा, दो से तीन होगा, क्योंकि यहाँ पे भी दो वर्ष ही है। तीन वर्ष का मान आपको दे रखा है तीन हजार है, तो एक का मान कितना हो जाएगा एक हजार, तो दो का कितना हो जाएगा दो हजार। मूलधन पूछता तो इसका आंसर होता दो हजार, बट आपसे पूछा आठ वर्ष बाद में कितना हो जाएगा, तो इस तरीके से चलना है। यहाँ पे दो साल का गैप था, बट यहाँ पे गैप आ गया चार साल का, तो दो साल में हो रहा था दो से तीन, चार वर्ष में कितना होगा, समय दोगुना हुआ तो घात दो कर दी इसकी, दो की घात दो करूंगा चार, तीन की घात दो करूंगा नौ, आपका धन चार से नौ होगा, चार से आठ वर्ष में, चार से नौ हो गया। तो चार वर्ष में कितना हो रहा था, पैंतालीस सौ हो रहा था क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, चार का मान कितना रखा पैंतालीस सौ, एक का मान निकाल लिया ग्यारह सौ पच्चीस और उसको नौ से गुणा करा दिया, आपका आंसर आ गया। ठीक है, कोई धनराशि वार्षिक रूप से संयोजित चक्रवृद्धि ब्याज की किसी दर से दो वर्ष में चार हजार आठ सौ चालीस रुपये तथा तीन वर्ष में तिरपन सौ चौबीस रुपये हो जाती है। वार्षिक ब्याज की दर आपको बतानी है। देखो इसमें एक वर्ष का ही अंतर है, रेट पूछे तो आप ये देख लो, ये चार हजार आठ सौ चालीस से तिरपन सौ चौबीस कितना बढ़ा, दर डायरेक्ट आप निकाल सकते हो। कैसे, आपका धन चार हजार आठ सौ चालीस से कितना हो रहा है, तिरपन सौ चौबीस रुपये हो रहा है, तिरपन सौ चौबीस रुपये हो रहा है। तो आप ये देख लो कितना बढ़ा, चार हजार आठ सौ चालीस से तिरपन सौ चौबीस, ये चार सौ चौरासी बढ़ा है। रेट आप इस तरीके से निकाल सकते हो कि ये चार सौ चौरासी बढ़ा। ठीक है, अंतर लिया है मैंने, तिरपन सौ चौबीस में से मैं चार हजार आठ सौ चालीस घटा दूंगा तो चार सौ चौरासी आएगा। तो चार सौ चौरासी बढ़ा है किस पे, चार हजार आठ सौ चालीस पे। जब समय का अंतर एक वर्ष हो तो आप रेट डायरेक्ट निकाल सकते हो। जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, चार सौ चौरासी से चार सौ चौरासी कैंसिल हो गया, दस बचा है वही आपकी रेट आ गई। तो आर का मान कितना आ जाएगा, दस प्रतिशत। कौन सा ऑप्शन है, ए ऑप्शन। आप बोलोगे सब अंतर दो वर्ष का हो तो तीन वर्ष का हो तो, तो फिर आपको अनुपात निकालना पड़ेगा एक वर्ष का। कैसे, जैसे पी है, ये दो वर्ष में कितना हो रहा है, दो वर्ष में, और ये तीन वर्ष में, दो वर्ष में हो रहा है साहब चार हजार आठ सौ चालीस रुपये, और तीन वर्ष में हो रहा है तिरपन सौ चौबीस रुपये। यहाँ पे एक साल का गैप है। अगर मान लो दो साल का गैप हो जाता तो आप एक वर्ष का गैप निकालो कि एक साल में धन कितना होगा। तो मान लो एक साल में हो जाता कि पाँच से छः हो रहा है, तो पाँच से छः हो रहा है, एक बड़ा पाँच पे गुणा सौ, इस तरीके से रेट निकालनी है आपको जब दो साल का गैप आ जाए। मान लो तीन साल का गैप आ जाता कि धन आपका एक हज़ार से तेरह सौ इकतीस हो रहा है तीन साल में, एग्जाम्पल से समझा रहा हूँ देखो। तो आप पहले ये निकालना कि एक साल में कितना होगा, एक साल में कितना होगा वो निकालो। तो एक साल में आप निकालोगे, इसका क्यूब रूट लोगे तो ये दस हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा ग्यारह। भाई एक हज़ार का क्यूब रूट कितना आएगा दस, और तेरह सौ इकतीस का कितना आएगा ग्यारह। एक साल को पकड़ना आपको, दर निकालने के लिए एक साल का अनुपात ही आपको लेना होगा, ध्यान रखना। तो आपका धन दस से ग्यारह हो रहा है, कितना बढ़ा, एक बढ़ा, किस पे, दस पे, और इसको प्रतिशत में बदलने के लिए किससे गुणा, सौ से गुणा। तो आर का मान कितना आ जाएगा दस प्रतिशत। ये एग्जाम्पल लिया है, ध्यान रखना। एक वर्ष का गैप हो आप डायरेक्ट निकाल सकते हो कि धन आपके पास इतना था, इतना बढ़ा, तो कितना बढ़ा, किस पे बढ़ेगा, पहले वाले धन पे बढ़ेगा, और उसको प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा कराते हैं। एक क्वेश्चन और करते हैं, आराम से उसको समझना, सेम ऐसा ही क्वेश्चन है। कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से तीन वर्ष में चौबीस सौ रुपये और चार वर्ष में पच्चीस सौ बीस रुपये हो जाती है। ब्याज की वार्षिक दर आपको बतानी है। देखो पी था, ये तीन वर्ष में कितना हो गया चौबीस सौ रुपये, और चार वर्ष में कितना हो गया पच्चीस सौ बीस रुपये। यहाँ पे गैप कितने का है, एक साल का ही। तो आप यहाँ पे डायरेक्ट ही इसको सोल्व कर सकते हो। जब समय का अंतर एक वर्ष का हो तो आप डायरेक्ट सोल्व कर सकते हो। कैसे कि ये चौबीस सौ से पच्चीस सौ बीस हुआ, कितना बड़ा है, आप बोलोगे सर पच्चीस सौ बीस एक सौ बीस बड़ा है, किस पे, चौबीस सौ पे, और इसको प्रतिशत में बदलने के लिए किससे गुणा, सौ से गुणा। आर का मान प्रतिशत में ही आएगा, दो जीरो से दो जीरो, चौबीस का भाग एक सौ बीस में दोगे तो पूरा पूरा जाएगा पाँच बार, तो आर का मान कितना आ गया पाँच प्रतिशत। ए ऑप्शन आपका आंसर होगा। इसको आप सोल्व करके आप रेशो बनाते हैं तो कैसे सोल्व करते, देखो जीरो से जीरो गया, बारह के बारह से काट दो, बारह दूना चौबीस, ठीक है साहब, बारह दूना चौबीस, बारह एकम बारह। एक साल में आपका धन कितना होगा, बीस से इक्कीस होगा, अनुपात आ गया। यहाँ से भी आप देख सकते हो कितना बड़ा, एक बड़ा है किस पे, बीस पे, और इसको प्रतिशत में बदलने के लिए किससे गुणा, सौ से गुणा। दस में मैं दो का भाग दूंगा तो पाँच ही आएगा। इस तरीके से भी आप निकालोगे अनुपात निकाल के तो भी रेट पाँच प्रतिशत ही आएगी। अनुपात निकालने की जरूरत नहीं है आपको जब समय का गैप एक वर्ष का दे रखा हो। अगर ये दो वर्ष का गैप होता तो आप ऐसे नहीं कर सकते, यहाँ पे तो अभी तो एक वर्ष का गैप है। अगर मान लो दो वर्ष का गैप हो जाता, जैसे मान लो यूं होता कि चार सौ से चार सौ इकतालीस होता है, चार सौ से चार सौ इकतालीस होता है दो वर्ष में, तो इस तरीके से आप रेट नहीं निकाल सकते कि इकतालीस बड़ा है चार सौ पे गुणा सौ, इस तरीके से नहीं निकाल सकते। क्यों नहीं निकाल सकते? यहाँ पे गैप है दो वर्ष का, गैप होना चाहिए एक वर्ष का। तो एक वर्ष का गैप कैसे निकालोगे? अच्छे से आपको पता है, समय आधा हो रहा है, इसका स्क्वायर रूट निकालूंगा तो बीस से कितना हो जाएगा इक्कीस। अब देखो एक वर्ष का गैप हो गया, अब कह सकते हो आप बीस से इक्कीस हो रहा है, एक बढ़ रहा है बीस पे गुणा सौ, ठीक है। तो आज की क्लास बहुत ही अच्छी क्लास थी, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैंने सोल्व कराए हैं। इसको आराम से देखना, एक बार में समझ में नहीं आए दूसरी बार देखना, तीसरी बार देखना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ, जिसकी मैथ बिल्कुल भी वीक हो, कुछ भी नहीं आता मैथ में, मैं उसको गारंटी के साथ सिखाऊंगा। कंडीशन एक ही है, रेगुलर आपको रहना पड़ेगा, रेगुलर क्लासें आपको लेनी पड़ेगी, बस इतना सा है। एक क्लास और होगा Compound interest, चक्रवृद्धि ब्याज कंप्लीट हो जाए, फिर आप कमेंट बॉक्स में बताना कि हम लोगों को ये टॉपिक पढ़ना है, मैं वो टॉपिक स्टार्ट कर दूंगा, ठीक है।